तीन ही रास्ता है, नौकरी, खेती या व्यापार। नौकरी चाहिए तो उसके लिए बढ़िया पढ़ाई होना चाहिए, खेती करना है तो उसके लिए आपके पास जमीन होना चाहिए, और बिजनेस व्यापार करना है तो उसके लिए पैसा पूंजी होना चाहिए।
ये वीडियो बिहार के बदहाली पर सीधा प्रहार किया है श्री प्रशांत किशोर जी ने और बहुत ही कम शब्दों में हमारी बदहाली के तीन सबसे प्रमुख कारण बताने का प्रयास किया है, जो कि आपने सुना है। अब सुधार कैसे होगा सर? ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे ऐसे गार्जियंस के लिए, ऐसे गरीब तबके के पेरेंट्स के लिए और सारे जनों के लिए जो चाहते हैं कि उनकी गरीबी का अंत हो सके, जो कष्ट उन्होंने उठाया पूरे ज़िंदगी, उनके बच्चे कम से कम अपनी ज़िंदगी में ये कष्ट ना झेल पाए। तो आइए शुरू कर जाए अपना ये प्यारा सा वीडियो। प्रशांत किशोर ने बहुत ही अच्छे बात और बहुत ही कम शब्दों में बताने का प्रयास किया है कि बिहार के बदहाली का सबसे बड़ा कारण है तीन मूल चीज़ों की कमी, शिक्षा, पूंजी और ज़मीन। पूंजी जल्दी मिलेगा नहीं, ज़मीन मिलना पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि आप खरीदने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए। तो गरीबी दूर होने का सबसे बड़ा संसाधन है शिक्षा। शिक्षित अगर आप रहेंगे, आपके बच्चे रहेंगे तो आपकी गरीबी जो हाल आपने झेला है पूरी ज़िंदगी, वो आपके बच्चे कम से कम ना झेले। इसके लिए एक शिक्षित बच्चे का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे उनका भविष्य स्वर्णिम युग की तरफ बढ़े। इसके लिए ज़रूरी क्या है अब विद्यालयों को खोजना। कौन से ऐसे विद्यालय हैं जहाँ पर हमारे बच्चों का नामांकन हो, उनकी शिक्षा अच्छी तरीके से दी जा सके और बच्चे जो है अब अग्रसर हो पाए, अपने देख रेख में उनका जो है एक विकास हो सके। इसके लिए बहुत सारे पैरामीटर्स, बहुत सारे वीडियोस हम लोगों ने रिपीट किया है, आज फिर से हम बताने वाले हैं आपको। पहला जो एक अच्छा पैरामीटर होता है किसी भी विद्यालय का, वो है टीचर स्टूडेंट रेशियो। ये जाके आप अपने आंखों से चेक कर सकते हैं कि कितने बच्चे कितने टीचर्स एक विद्यालय में मौजूद है। बिना स्कूल का नाम बताए हम बहुत सारे ऐसे विद्यालय का ना, नाम बता सकते हैं, लेकिन due to the copyright issues and policies of the YouTube सारी चीज़ों को हम नहीं बता पाते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे विद्यालय हैं जो बस टीचर स्टूडेंट रेशियो को कागज़ों में ही फॉलो करते हैं और आप जाके चेक कर सकते हैं कि टीचर स्टूडेंट रेशियो कितना हद तक फॉलो हो पाता है वहाँ पे। अगर आप अपने आसपास के एरिया में, अगल बगल के एरिया में जाकर अगर चेक करने का प्रयास करेंगे तो आपको दिखाई देगा कि टीचर स्टूडेंट रेशियो ना के बराबर फॉलो होता है। कहीं कहीं पचास साठ बच्चों पे एक शिक्षक, उनकी गुणवत्ता क्या होगी, शिक्षा देने की पद्धति क्या है, सारी चीज़ें आपके आपके आंखों के सामने पारदर्शी पारदर्शी की तरह दिखाई देने लगेगी और आपको समझ में आ जाएगा कि शिक्षा का स्तर इस विद्यालय में क्या हो सकता है। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट टीचर रेशियो अगर सही है तभी पहला स्तर होता है पढ़ाई के शुरुआती दौर का।
आप जाकर देख ले, बहुत सारे विद्यालयों में चालीस पचास बच्चों पे, उससे भी ज़्यादा कहीं कहीं विद्यालयों पे एक टीचर जो है वहाँ पे बच्चों को पढ़ा रहे हैं। अब बच्चे पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं, हल्ला हो रहा है या क्या हो रहा है, कैसे चीज़ें को ऑर्गेनाइज़ किया जाता है विद्यालय, या आप जाके इन सवालों को पूछ सकते हैं और सारी कलई खुल जाएगी विद्यालयों की। दूसरा जो है वो टीचर की क्वालिटी। ये क्यों बोल रहे हैं सर? क्योंकि यही रियलिटी है। मैं बहुत सारे क्षेत्रों से जुड़ा हुआ हूँ एजुकेशन के लाइन से, और बहुत सारे ऐसे विद्यालय हैं जिनको मैं जानता हूँ कि वहाँ पे शिक्षकगण बीएड भी नहीं हैं और कम पैसों से काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। जैसे होता है क्या है कि विद्यालय को भी फ़ायदा होता है कि ऐसे टीचर उनको मिल रहे हैं जिनको बीएड भी नहीं है, बीएड कहीं से वो कर रहे हैं, और टीचर्स को कम सैलरी में ऐसे टीचर्स मिल जाते हैं जो काम करने के लिए रेडी हैं, लेकिन उनकी गुणवत्ता क्या है उसको विद्यालय से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि विद्यालय को पैसा कमाने से मतलब है। और कहीं ना कहीं ये चीज़ें आपको भी अगर थोड़ा सा चेक करने के प्रयास करेंगे आप, तो आपको भी सही सही चीज़ें आपके आँखों के सामने दिखाई देने लग जाएंगी कि कौन से ऐसे विद्यालय है जो सही में टीचर को रिक्रूट कर रहे हैं और कौन से ऐसे विद्यालय है जो बस खाना पूर्ति कर रहे हैं और हमारे बच्चों के भविष्य के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ भी कर रहे हैं। वो नहीं चाहते हैं कि हमारे बच्चे शिक्षित हो, जिससे आपकी गरीबी कम हो और आप इस चक्रव्यूह में फंसे रहें, फंसे रहें, फंसे रहें, इस चक्रव्यूह से कभी निकले ही नहीं। तीसरा सबसे बड़ा चीज़ होता है जो किसी पेरेंट्स को ध्यान देना चाहिए, पेमेंट ऑफ द टीचर. अगर मैं पूछना चाहूँ कि लेबर और मिस्त्री के का पेमेंट आजकल क्या है, तो आप में से बहुत सारे लोग बताएंगे सर कम से कम 600-700 रुपये मिस्त्री लेता है और लेबर 500 रुपये लेता है। अगर महीने में 30 दिन भी काम करे तो कम से कम 15,000 रुपये और मिस्त्री काम करे तो 700 रुपये लगभग या 800 रुपये उन लोग का चार्जेस है। तो आठ थ्री चौबीस हज़ार रुपये कम से कम मिस्त्री को मिलता है 8 घंटे सेवा देने के लिए। लेकिन अगर रियलिटी को चेक किया जाए तो टीचर की सैलरी प्राइवेट स्कूल्स में क्या है ये बताना शायद आपकी आंखों को खोल भी दे। और रियलिटी ये है कि बहुत सारे टीचर्स 15,000 17,000 वो भी उनकी सैलरी दो-दो महीना डेढ़ डेढ़ महीना पर टीचर्स को दी जाती है और उसमें भी बहुत तरह के प्रॉब्लम्स टीचर्स को फेस करने पड़ते हैं। और उतने में अच्छे टीचर शिक्षक का मिल पाना क्या पॉसिबल है, आप इसका उत्तर हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। हम इस पे जानना चाहेंगे कि क्या पेमेंट ज़रूरी नहीं है। जब शिक्षक का पेट ही भरा नहीं रहेगा, शिक्षक के परिवार का पालन पोषण ही नहीं हो पाएगा, तो वो शिक्षक क्या शिक्षा दे पाएगा हमारे बच्चों को, जो कि बहुत सारे स्कूल्स इसी लॉ को फॉलो करते हैं और कागज़ पे उनकी सैलरी आपको 70-80 हज़ार लगभग दिख जाएगी। और बहुत इसमें चेज चेज चलता रहा। इस पर हम एक सेपरेट वीडियो भी बना सकते हैं कि कैसे ये खेल होता है।
उसके बाद play ground and extra curricular activities के नाम पर भी स्कूल बहुत सारे पेरेंट्स को ठगने का प्रयास करते हैं। होता है ये है कि सारी चीज़ें उनको कागज़ पर दिखाई देता है, लेकिन जैसे ही टीचर्स पेरेंट्स एडमिशन करा लेते हैं तो प्लेग्राउंड और उसके मिसलेनियस चार्जेस के नाम पर पेरेंट्स से उनकी गाढ़ी कमाई ले ली जाती है और उसके बदले में उनको कुछ मिलता है नहीं। साल भर छः महीने के बाद जब टीचर थक जाते हैं कंप्लेन करते करते तो कहीं ना कहीं और उनका एडमिशन कराना पड़ता है और ये जाल जो है वो चलते ही रहता है। इससे लिए हम बोलते हैं कि कोई भी विद्यालय में नामांकन लेने से पहले उसका जांच परख करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं कि कैसे जांच परख हो तो हमारे इस फॉर्म को आप भर सकते हैं, जहां पे पर्सनली हम काउंसलिंग करेंगे आपका और आपको बताएंगे कि कौन से विद्यालय में आपके बच्चे का नामांकन लेना सही होगा, कौन से विद्यालय आपके लिए सही में काम करते हैं और कौन से विद्यालय बस खाना पूर्ति करने के लिए आपके बच्चे का नामांकन लेने के लिए कभी भी तैयार रहते हैं। पांचवा सबसे बड़ी चीज़ निकल के आई है वो है real intention of the schools. School का रियल मोटो क्या है? आजकल अगर मैं पूछूं, आपसे ही पूछता हूं मैं कि क्या स्कूल सही में बच्चों को शिक्षित करना चाहते हैं या अपना प्रॉफिट देखना चाहते हैं वो? तो आज आपका जवाब होगा कि सर स्कूल्स बिजनेसमैन की तरह वर्क करते हैं, उनका मेन इंटेंशन होता है प्रॉफिट मेकिंग इंडस्ट्री। और कहीं ना कहीं ये बातें आपको भी सही लगेगी कि आजकल बहुत सारे विद्यालय बस प्रॉफिट मेकिंग इंडस्ट्रीज़ में ही का तब्दील हो गई हैं। शिक्षा देना कोई प्रायोरिटीज़ में नहीं रह चुका है और बहुत सारे ऐसे विद्यालय हैं जो कि इस इंडस्ट्री में कूदे हुए हैं। अब ये पेरेंट्स पे निर्भर करता है कि वो कितने देख रेख से, कितने सलीके से अपने बच्चों का नामांकन Patna के अच्छे विद्यालयों में कराते हैं। उसके लिए बहुत सारे पैरामीटर्स हैं जिसको चेक करना चाहिए नामांकन लेने से पहले। और कहीं एडमिशन लेना ही हो तो सोच समझ के बहुत ही बारीकियों से फूक फूक कर एडमिशन लें, क्योंकि पेरेंट्स की अच्छी खासी सबसे बड़ी दो चीज़ पेरेंट्स अपने विद्यालय में किसी भी स्कूल्स में देते हैं, एक तो अपनी गाढ़ी कमाई और एक अपना दिल का टुकड़ा जो कि विद्यालय में अपने बच्चों को डेवलप करने के लिए दिया जाता है। लेकिन अगर इसमें आप थोड़ी सी भूल करें, थोड़ा सा अगर चूक करें, तो सारी की सारी आपकी का, का प्रयास शायद प्रयास ही रह जाए और कभी इसमें फलीभूत नहीं हो पाएंगे आप। क्योंकि बिहार एक ऐसा राज्य है जहाँ पे बेरोजगारी का आलम आपसे छिपा हुआ नहीं है। यहाँ पे पर पर कैपिटा इनकम भी बहुत ज़्यादा कम है। तो इस गरीबी से, इस बदहाली से निकलने का एकमात्र प्रयास जो मुझे दिखाई देता है वो है शिक्षा, और शिक्षा सही दिशा में सही तरीके से हम अपने प्यारे बच्चों को दे पाए। ये हमारा प्रयास था। इस वीडियो के माध्यम से हम बहुत सारे बच्चों, बहुत सारे पेरेंट्स को अग्रसर कराना चाहते हैं कि नामांकन तो ले, लेकिन नामांकन लेने से पहले बहुत विचार विमर्श करने के बाद ही आप अच्छे विद्यालय की तरफ बढ़ें, जिससे आपको बच्चों को सही शिक्षा, सही पद्धति और सही तरीके से उनका विकास हो पाए। धन्यवाद। मिलते हैं अपने एक और अच्छे वीडियो। तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।